नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, ये छोटी सी वीडियो आपके बहुत सारे मेहनत से कमाए हुए पैसों की बचत करने वाला है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से एक पूरे बीम में होने वाले खर्चे से बच सकते हैं और उससे आपके स्ट्रक्चर पे यानी कि आपके घर पे, बाउंड्री पे किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत या फिर गलत प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। क्योंकि मैं पैसा उसी जगह से दोस्तों कटिंग करने की सलाह देता हूं जहां से हमारे घर के किसी भी स्ट्रक्चर में कोई भी दिक्कत ना आए। दोस्तों, आप समझ लेंगे बात को कि ये जो बीम देख रहे हैं ये एक्चुअल में ग्राउंड बीम है। बहुत से लोग को देखने में लग रहा होगा कि ये प्लिंथ बीम है, चूँकि ये ग्राउंड से दोस्तों नीचे से आप देखेंगे कि एक से डेढ़ फीट ऊपर दिया हुआ है। उसके नीचे में देखेंगे दोस्तों एक से डेढ़ फीट का जगह आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ दोस्तों अगर आप कंपेयर करेंगे, ये मैं जहां खड़ा हूं दोस्तों, जिधर से वीडियो कर रहा हूं, वो इस शख्स का ज़मीन है। मतलब कि अपने ज़मीन से दोस्तों आप देख सकते हैं कि एक से डेढ़ फीट ऊंचाई पे ये जो है वो बीम ढाला जा रहा है। लेकिन दोस्तों उसके दूसरी तरफ अगर दोस्तों आप देखेंगे कि उनके दाहिने साइड दोस्तों ये जो घास वाला पार्ट दिख रहा है आपको, ये पड़ोसी के ज़मीन के बिल्कुल लेवल पे दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे टाई बीम दिया जा रहा है। अब दोस्तों चीज़ को समझना आपको कि ग्राउंड बीम कहाँ देना चाहिए, क्योंकि अगर दोस्तों ये अपने ज़मीन में यानी कि एक डेढ़ फीट नीचे ज़मीन में दोस्तों यहाँ पे बीम डालते तो दिक्कत क्या होता कि ये जैसे ही प्लिंथ लेवल पे पहुँचते तो डेढ़ फीट नीचे और लगभग दो अढ़ाई फीट ऊपर, यानी कि दोस्तों साढ़े तीन चार फीट का दोस्तों गैप होता और उसमें एक प्लिंथ बीम देना बहुत ही मस्ट हो जाता। लेकिन दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जब भी दोस्तों मिट्टी का भराव होगा, ठीक है, ग्राउंड लेवल पे मिट्टी का तो भराव होता ही है, तो वो दोस्तों मान लीजिए आपके बगल में किसी ने बाउंड्री कर रखी है या फिर बगल वाला ज़मीन ऊंचा है, तो वहाँ पे दोस्तों आपको अपने ज़मीन का लेवल ना लेकर के बल्कि अपने पड़ोसी के ज़मीन का लेवल लेना चाहिए। क्योंकि अगर आप मिट्टी वगैरह भरते हैं, इसको इस तरह से समझिए, अगर मिट्टी वगैरह भरते हैं दोस्तों तो मिट्टी बगल वाला की ज़मीन चूँकि ऊंचा है या फिर उसके बगल में बाउंड्री किया हुआ है तो वो मिट्टी कहीं जाने वाली नहीं है। इसलिए आपको डायरेक्ट जो है वो क्या करना है, आपको नीचे में जो पहला टाई बीम होगा या फिर ग्राउंड बीम कह लीजिए उसको, वो अपने पड़ोसी के लेवल पे देना है। ताकि यहाँ पे आप मिट्टी भरते हैं दोस्तों, आपको लगता है कि ये जो मिट्टी जो है वो पड़ोसी का ज़मीन चूँकि ऊपर है तो ये दबाव डाल के पड़ोसी के ज़मीन को दोस्तों कुछ भी अफेक्ट नहीं कर सकता है। तो इस कारण दोस्तों आपका नीचे का जो ब्रिकवर्क है या फिर आपने अगर ब्रिकवर्क करवा रखा है तो उसको कोई भी दिक्कत ना आएगा, क्रैक्स वगैरह का कोई भी चांस नहीं रहेगा दोस्तों, चूँकि इसको बाहर से यानी कि पड़ोसी के ज़मीन से दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट है।
तो इस तरह से आप जो है वो पूरे एक बीम में होने वाले जितने भी खर्चे हैं, मैं हज़ार या लाख की बात नहीं कर रहा हूँ, जितना पूरा आपका प्रोजेक्ट है दोस्तों और जितना साथ ही साथ आप कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं उसमें पूरे एक बीम का खर्चा आप बचा सकते हैं। और हर जगह से दोस्तों कटिंग नहीं किया जाता है, जैसे जगह पे दोस्तों कटिंग कीजिए, कॉस्ट कटिंग कीजिए जहां से आपके स्ट्रक्चर को किसी प्रकार का नुकसान ना हो। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मैंने अपने तरफ से कोशिश की है आपको डिटेल में समझाने की, और जहां से हो सकता है दोस्तों वहां से कॉस्ट कटिंग तो करनी चाहिए। तो फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो में। सपोर्ट करने के लिए आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।